हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है उसमें हमें दे रखा है a bulb is located on a wall, its image is to be obtained on a parallel wall with the help of a convex lens. If the distance between the two walls is d then required focal length will be. और यहाँ पे गाइस हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो गाइस, तो गाइस जो ये क्वेश्चन आ रखा है ये आ रहा है, आ रखा है डिस्प्लेसमेंट मेथड के टॉपिक से, और उसी टॉपिक में हमें एक फॉर्मूला दे रखा है जो कि है ये F is equal to D square minus X square upon में फोर डी। तो गाइस यहाँ पे जो हमारा डी होता है वो होता है डिस्टेंस बिटवीन द ऑब्जेक्ट और इमेज, और ये इमेज हमारी बनती है स्क्रीन पे, तो यानी कि ये हो जाएगा हमारा distance between the object and screen. और यहाँ पे जो हमारा एक्स है ये होता है हमारा distance between the two positions of the convex lens. ठीक है गाइस, तो यहाँ पे मैंने मान लिया है x is equal to zero, तो जो हमारा एफ आ रहा है वो आ रहा है डी बाई फोर। तो गाइस यहाँ पे जो हमारे लेंस है उसकी जो focal length होनी चाहिए वो डी बाई फोर के इक्वल होनी चाहिए मैक्सिमम, या उससे कम होनी चाहिए, तभी जो हमारी इमेज होगी वो दूसरी वॉल पे बनेगी। ठीक है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा हुई, डी बाई फोर से अगर हमारी focal length ज़्यादा हुई तो हमारी इमेज वॉल पे नहीं बनेगी। तो इसको समझाने के लिए हमने एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक लेंस कंसिडर करते हैं जिसकी focal length मान ली फोर सेंटीमीटर और जो दोनों वॉल्स हैं उसके बीच का डिस्टेंस मान लिया ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो गाइस उस हिसाब से जो हमारा एफ होना चाहिए ये वॉल्स के हिसाब से तो कितना होना चाहिए मैक्सिमम, तो डी बाई फोर होता है, तो डी की जगह रख देंगे हम ट्वेंटी सेंटीमीटर, फोर डिवाइड कर देंगे तो आएगा हमारा फाइव सेंटीमीटर। यानी कि जो हमारे लेंस की मैक्सिमम focal length होनी चाहिए वो फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए, लेकिन यहाँ हमने लिया फोर सेंटीमीटर, उससे कम लिए। तो हम देखते हैं कि क्या हमारी जो ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज दूसरी वॉल पे बनेगी या नहीं बनेगी। तो उसको निकालने से पहले हम क्या करेंगे, हम पहले जो ऑब्जेक्ट है उसकी दो वैल्यूज़ फाइंड करेंगे, यानी कि दो पोजीशंस फाइंड करेंगे जिस पे हमारी जो इमेज होगी वो वॉल पे बनेगी। उन दोनों पोजीशन पे अगर हमने ऑब्जेक्ट को रखा तो हमारी जो इमेज होगी वो बनेगी दूसरी वॉल्स पे। तो फिर उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये लेंस फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो जो हमने focal length कंसिडर किया लेंस की वो किया फोर सेंटीमीटर, वी को मान लिया डी माइनस यू, अगर मैंने ऑब्जेक्ट को you distance पे रखा है तो गाइज यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ इमेज, ये हमारा लेंस हो जाएगा, ये मान लेते हैं दूसरी वॉल है और यहाँ से ये मान लेते हैं पहली वॉल है जो कि जिस पे हमारा ऑब्जेक्ट है, क्योंकि यहाँ यहीं पे गाइस बल्ब लग रखा है जिसमें से लाइट आ रही है, तो ये हमारा यू हो जाएगा। तो ये वी अगर हमारी इमेज है वो अगर दूसरी वॉल पे बनेगी तो ये वाला डिस्टेंस we किसके इक्वल हो जाएगा, डी माइनस यू के इक्वल। ठीक है गाइस, तो मैंने यहाँ पे V equal D minus U कर दिया और d हमें पता है वो कितना है ट्वेंटी, तो मैंने यहाँ लिख दिया twenty minus U centimetre, D हमारा यहाँ पे ट्वेंटी सेंटीमीटर है। अब हमने लेंस फॉर्मूले में वैल्यूज़ रखनी है, तो एफ की जगह फोर रख दिया है, वी की जगह रख दिया d माइनस यू और यू की जगह रख दिया माइनस यू। तो इस पूरे को सॉल्व करने के बाद गाइस आप देख सकते हैं कि जो हमारी एक इक्वेशन आ रही है वो आ रही है twenty U minus U square minus eighty is equal to zero, क्योंकि गाइस आप देख सकते हैं ये दोनों एक दूसरे को कट कर देंगे। अब हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे इमे सॉरी ऑब्जेक्ट की दो पोजीशन को फाइंड करने के लिए। तो इसमें हम अपनी वैल्यू रखेंगे, v की जगह रख देंगे ट्वेंटी, यहाँ पे v की जगह ट्वेंटी रख देंगे और उसका स्क्वायर होगा माइनस फोर, ए की जगह रखेंगे माइनस वन, सी की जगह रखेंगे माइनस एट्टी और यहाँ पे ए की जगह रख देंगे माइनस वन। तो इस पूरे को सॉल्व करने के बाद तो जो हमारा इमेज सॉरी इमेज की नहीं आएगी इस ऑब्जेक्ट की जो दो पोजीशंस आ रही है वो आ रही है एक ये एक ये। पहली आ रही है five point five three centimetre पे ऑब्जेक्ट को रख रखा है, दूसरी पोजीशन है fourteen point four seven centimetre पे रख रखा है ऑब्जेक्ट को लेंस लेंस से। तो पहले हम यू की ये वाली वैल्यू लेते हैं और इससे हम इमेज का डिस्टेंस फाइंड करते हैं। तो हम लेंस फॉर्मूला वापस लेंगे, इसमें वैल्यूज़ रखेंगे जो कि आप देख सकते हैं मैंने पहले ही रख दिया, और इसको सॉल्व करने के बाद जो हमारा वी आ रहा है वो आ रहा है 14.46 सेंटीमीटर। और जब हम यू ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस और इमेज के डिस्टेंस को प्लस करेंगे तो जो हमारा टोटल डिस्टेंस आ रहा है वो आ रहा है अप्रॉक्सीमेटली 20 सेंटीमीटर, जो कि हमारे दोनों वॉल्स के बीच का डिस्टेंस है। तो यानी कि ये यानी कि आप देख सकते हैं कि जो हमारा एफ है वो डी बाई फोर से कम है, तब हमारी इमेज वॉल्स पे बन रही है। अब हम वापस अपना ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे और यू की जो इस बार वैल्यू लेंगे वो ये वाली लेंगे 14.47। तो यू की जगह रख दिया minus fourteen point four seven, F की जगह फोर रख दिया और वी तो हमने निकालना है। तो इस पूरे को सॉल्व करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो हमारा वी आ रहा है वो आ रहा है 5.53। तो और इसको सॉल्व करने के बाद अगर हम इन दोनों का ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और वी का डिस्टेंस को सम करेंगे तो आएगा 20 सेंटीमीटर। अब गाइस हम क्या करेंगे, अब हम दूसरा लेंस कंसिडर करेंगे जिसकी जो फोकल लेंथ है वो 5 सेंटीमीटर है और डिस्टेंस अब भी हमने दोनों वॉल्स के बीच का माना है 20 सेंटीमीटर। ठीक है गाइस, और यहाँ पे अब मैं यू ले रहा हूँ, वो ले रहा हूँ माइनस टेन सेंटीमीटर। ठीक है गाइस, और गाइस यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि जो हमारा एफ है वो क्या डी बाई फोर के इक्वल है। तो डी बाई फोर, तो d की जगह रख देंगे ट्वेंटी सेंटीमीटर प्लस फोर से डिवाइड, सॉरी गाइस प्लस नहीं आएगा, अपॉन आएगा, अपॉन फोर से हम इसको डिवाइड कर देंगे तो जो हमारी फोकल लेंथ आ रही है वो आएगी फाइव सेंटीमीटर। तो इस केस में जो हमारा लेंस की focal length है वो d by four के इक्वल है। तो हम लेंस फॉर्मूला यूज़ करेंगे, वैल्यूज़ रखेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा we आ रहा है वो टेन सेंटीमीटर के इक्वल आ रहा है। और जब हम ऑब्जेक्ट और इमेज के डिस्टेंस का सम करेंगे तो हमारा आएगा total twenty centimetre. तो आप देख सकते हैं कि इस केस में भी कि जो हमारा इमेज है वो वॉल पे बन जाएगी। लेकिन जब हम focal length को d by four से ज़्यादा लेंगे तब हमारी जो इमेज होगी वो वॉल पे नहीं बनेगी। यहाँ पे मैंने एग्जांपल भी ले लिया, एक लेंस लिया है जिसकी focal length मानिए सिक्स सेंटीमीटर है और distance between the wall अभी हमने ट्वेंटी सेंटीमीटर रखा है। तो आप देख सकते हैं कि जो ये सिक्स सेंटीमीटर है ये d by four से ज़्यादा ही है, d by four से ज़्यादा है क्योंकि ट्वेंटी डिवाइड बाई फोर जो होएगा वो आना चाहिए था फाइव के इक्वल, लेकिन ये तो सिक्स है, यानी कि जो यहाँ इस वक्त इस केस में जो हमारे लेंस की focal length है वो d by four से इक्वल है, सॉरी इक्वल नहीं ज़्यादा है, ग्रेटर है। यहाँ पे हमने u मान लिया है माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर और आप जानते हैं कि ये इस वक्त जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पे, centre of curvature पे है। तो जो हमारी इमेज बनेगी वो भी बनेगी centre of curvature पे, लेकिन हमने तब भी लेंस फॉर्मूले को यूज़ करके v निकाल लिया है, तो v आ रहा है ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो जो हमारा अब हम ऑब्जेक्ट और इमेज का डिस्टेंस को सम करेंगे तो हमारा आएगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर से ज़्यादा है, तो इसलिए जो हमारी इमेज होगी वो वॉल पे नहीं बनेगी। तो उस हिसाब से जो इस क्वेश्चन में हमें कह रखा था कि कितनी focal length होनी चाहिए, तो या तो focal length d by four के इक्वल होनी चाहिए मैक्सिमम या उससे कम होनी चाहिए। तो आइए देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा इस क्वेश्चन के लिए। तो guys option number four इस क्वेश्चन के लिए सही होगा। और अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछेगा। Thank you guys.